Welcome to H S study triple eight. स्वागत है साथियों H S study triple eight में। आज का जो अपना टॉपिक है वो है JSA JSA job safety analysis. Template के तौर पे अपन इसको समझेंगे कि जैसे JSA को किस तरह के किस तरह से अपन फिलअप कर सकते हैं और जो भी एक्टिविटी है, जो भी अपना वर्क टास्क परफॉर्म कर रहे हैं उसमें क्या क्या हैजार्ड्स हो सकते हैं, क्या क्या उससे उस उस हैजार्ड से क्या हार्म हो सकता है वर्कर को, कंट्रोल मेजर्स अपन उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसके बारे में अपन आज जानेंगे।
क्या उसके
तो सबसे पहले अपन जान लेते हैं JOBSAFETYANALYSIS या JSA क्या होता है उसके बारे में अपन जानते हैं। जाता है यह एक सिस्टमेटिक एग्जामिनेशन और डॉक्यूमेंटेशन है होता है, जिसका उद्देश्य एक मुख्य वर्क के अंदर प्रत्येक जो छोटे से छोटा कार्य जो छोटे से छोटा कार्य मौजूद होता है उसके हैजार्ड को पहचान कर उन्हें कंट्रोल करना होता है। जैसे एक रिटर्न डॉक्यूमेंट्स होता है या जैसे एक रिटर्न प्रोसेस होता है जिसे काम के स्टेप्स और उनसे जुड़े खतरों की समीक्षा करने के लिए विकसित किया जाता है, ताकि उन खतरों के रिस्क को खत्म करने या कम करने के लिए सही समाधान अपन तैयार। एनालिसिस में किसी काम को शुरू करने से पहले काम को स्टेप में बांटा जाता है, उस उसके खतरों का आकलन या असेसमेंट किया जाता है, उसके बाद कंट्रोल मेजर देकर उसके जोखिम रिस्क को कम कर किया जाता है और JOBSAFETYANALYSIS, इसे हम JOBSAFETYANALYSIS के रूप में जान सकते हैं।
कर सके।
इसे रिकॉर्ड करने के लिए हर कंपनी अलग अलग फॉर्मेट बनाती है। सॉरी, अब आते हैं जैसे JOBSAFETYANALYSIS करने का कारण यह है कि काम से पैदा होने वाले खतरों को पहचान कर उससे होने वाले जोखिम को कम कर वर्कर्स को होने वाले किसी अनहोनी से सुरक्षा करता है। यह सेफ्टी स्टैंडर्ड, ट्रेनिंग की जरूरत, कम्युनिकेशन में सुधार और कई तरह के हैजार्डस कंडीशंस को रोकने में मदद करता है। अब अब इस फॉर्मेट, इस टेम्पलेट के माध्यम से अपन समझेंगे कि JOBSAFETYANALYSIS या JSA को किस तरह से फिलअप किया जाता है, या किस तरह कौन कौन JSA का मेंबर हो, हो सकता है या कौन कौन इसे अप्रूव कर सकता है, इसके बारे में अपन जानेंगे।
तो इस तरह के
और उसमें निहित हैजार्ड, जो भी वर्क टास्क परफॉर्म कर रहे हैं उसमें क्या क्या निहित हैजार्ड से कंट्रोल मेजर्स, उसके बारे में अपन जानेंगे। तो चलते हैं JOBSAFETYANALYSIS जैसे जैसे आप इसमें फर्स्ट में आता है कंपनी नेम। कंपनी नेम यानी कि जहाँ पे भी आप काम कर रहे हो उस कंपनी का नेम, उसके बाद जो भी डेट, जिस डेट को टास्क परफॉर्म किया जा रहा है वो डेट, जैसे है अठारह नौ दो हज़ार तेईस आ गई। जैसे नंबर, जो भी JSA नंबर होगा वो यहाँ पे मेंशन होगा। उसके बाद साइट नेम, जहाँ पे भी जो जिस कंपनी के अंदर जो भी साइट है नाम होगा वो यहाँ पे मेंशन होगा।
उसका
उसके अलावा जो भी सुपरवाइजर उस टास्क को परफॉर्म कर रहा है उसका नाम, अगर उस टास्क में परमिट टू वर्क की रिक्वायरमेंट है तो येस, अगर नो नहीं है तो नो की आप करके आगे बढ़ेंगे। यानी परमिट टू वर्क के थ्रू अपन और भी सेफ्टी मेजर्स अप्लाई कर सकते हैं उस जॉब में।
यानी
प्लांट एरिया, प्लांट एरिया क्या हो सकता है? प्लांट एरिया जैसे मान लीजिए कि प्लांट लेड हो सकता है, प्राइमरी एरिया हो सकता है, मान लीजिए एक एग्जांपल के तौर पर अपन ले रहे हैं। उसके बाद जो भी लोकेशन है, लोकेशन क्या हो सकती है, जैसे मान लीजिए उस, उस लेड, लेड एरिया में एम के एस जो प्लांट है उसके अंदर ये टास्क परफॉर्म्स किया जा रहा है। स्कोप ऑफ जैसे, जैसे का क्या स्कोप रहेगा, वे, वे फीडर मेंटेनेंस जॉब हो गया, या मान conveyor belt replacement, conveyor belt, conveyor belt का जो रोलर है वो रिप्लेसमेंट हो गया, इसका जॉब। जैसे फर्स्ट है इसमें ए में जैसे बियरिंग रिप्लेस, इसमें क्या क्या जॉब अपन परफॉर्म कर रहे हैं, जैसे बियरिंग रिप्लेसमेंट का जॉब हो गया, इसमें रोलर रिप्लेसमेंट का जॉब हो गया, या फिर मान लीजिए कन्वेयर रिप्लेसमेंट हो गया, ओके, या जैसे सी में पुली रिप्लेसमेंट हो गया, या इसमें बताया गया है कि जो जैसे अपने इसमें रिप्लेसमेंट गियर बॉक्स का रिप्लेसमेंट हो गया और लुब्रिकेशंस करना हो गया, ठीक है। अब आते हैं कि इसमें जैसे टीम मेंबर्स कौन कौन हो सकता है। जैसे टीम मेंबर्स में एक टीम फॉर्म की जाती है उस टास्क को परफॉर्म करने के लिए, हैजार्ड्स उसमें फाइंड आउट किया गया है और क्या क्या सेफ्टी मेजर्स लिया गया है, उसके लिए एक टीम फॉर्म की जाती है।
क्या क्या
उसमें जैसे इसमें ओवरऑल इस एसोसिएट विथ जैसे जैसे से जो जोड़ा गया है, जैसे इसमें highest residual risk, this can only be determined after the rest of the job जैसे is completed, यानी कि कंट्रोल मेजर सप्लाई करने के बाद भी अगर कोई खतरा निहित होता है तो उसमें उसके बाद मेंशन होगा।
यानी कि
उसके बाद जाता है APPROVED बाय, APPROVED बाय इसमें क्या क्या हो सकता है, इसमें पर्टिकुलर साइट है वहाँ का जो ऑपरेशनल इंचार्ज होगा वो जो H O D, H O D के थ्रू होगा वो ऑपरेशनल इंचार्ज वो, और जो मेंटेनेंस इंचार्ज होगा वो, और जो सेफ्टी पर्सन होगा वो इसमें इंक्लूड होगा।
जो APPROVED
जैसे मान लीजिए APPROVED by Anil Khatri, Anil Khatri as an example अपन ले रहे हैं, अनिल खत्री, अनिल खत्री के पास ओवरऑल जो भी जैसे टीम ने मिलकर बनाई है अनिल खत्री के पास आती है, अनिल खत्री उस पर ओवरव्यू करेगा और अगर उनको लगा कि यार यहाँ पे और कुछ एडिशनली पॉइंट अपन मेंशन कर सकते हैं तो वो अपना पॉइंट मेंशन करवा के मेंशन करके फिर आगे जो भी, जो भी मुकेश, मुकेश यानी मेंटेनेंस एचओडी इंचार्ज है तो वह उसके, उसके यहाँ पे रिव्यू होने के लिए जाएगी।
के डेट जो भी
मुकेश को अगर लगता है कि मान लीजिए कि यार यहाँ पे भी एक सेफ्टी मेजर्स अपन एडिशनली और एड ऑन कर सकते हैं, या जो भी सेफ्टी मेजर्स जो अनिल खत्री के थ्रू होके आई हैं वहाँ तक सीमित है या उचित है तो उचित हो तो वो भी अपना साइन और डेट जो भी मेंशन करके आगे बढ़ाए। उसके बाद मान लीजिए जो देवीलाल है या सेफ्टी पर्सन है, एज ए सेफ्टी पर्सन से ये रिव्यू करेगा और उसको भी अगर इसी कंडीशन से कुछ भी अप्लाई करने की आवश्यकता होगी तो वो अप्लाई करके साइन करके डेट डाल के आगे बढ़ेगा। तो ओवरऑल ये कौन कर सकता है इसके बारे में अपन ने जाना। अब जानते हैं कि जैसे में जो भी वर्क टास्क परफॉर्म हो रहा है उसमें क्या-क्या खतरे हो सकते हैं उसके बारे में अपन जानते हैं। तो चलिए, जैसे में क्या क्या पॉइंट निहित हो सकते हैं उसके बारे में, जैसे एक्टिविटी जो, जो, जो प्रॉपरली जो टास्क टास्क परफॉर्म हो रहा है उसमें क्या उसमें क्या एक्टिविटी रहने वाली है, हैजार्ड्स क्या हो सकते हैं, उसका इनहेरेंट रिस्क यानी उसमें किसको हार्म हो सकता है, कौन हार्म हो सकता है, उसके कंट्रोल मेजर्स क्या है, कंट्रोल मेजर्स लेने के बाद रेसिडुअल रिस्क यानी बच्चे कुछ और कोई रिस्क तो नहीं है, उसके बारे में जानेंगे। जैसे एक्टिविटी की बात करें तो फर्स्ट पॉइंट आता है पीटीडब्ल्यू। सबसे पहले एक्टिविटी होगी उस टास्क में पीटीडब्ल्यू लेना। अब इसमें हैजार्ड्स क्या हो सकते हैं या कुछ गैप्स क्या हो सकते हैं, इनएडिक्वेट प्लानिंग, इम्प्रॉपर कम्युनिकेशन, यानी कि अपर्याप्त प्लानिंग, यानी कि वहाँ पे किसी तरह का कोई कम्युनिकेशन ना हुआ हो और डायरेक्ट टास्क को परफॉर्म किया जा रहा हो, तो इसमें किसी तरह का कोई रिस्क नहीं है या किसी को कोई हार्म होने का कोई चांसेस नहीं है, तो यहाँ पे कोई मेंशन नहीं होगा। यहाँ पे आते हैं अपन कंट्रोल मेजर, इसके लिए क्या कर सकते हो, तो proper planning and communication, tool box talk before start, यानी कि प्रॉपर प्लानिंग और कम्युनिकेशन करना चाहिए टीम के साथ, टूल बॉक्स टॉक करना चाहिए। Okay, and ensure PTW has been issued, और ये भी इंश्योर होना चाहिए कि कोई भी टास्क परफॉर्म करने से पहले पीटीडब्ल्यू इशूड होना चाहिए उस टास्क के लिए। जैसे और जो भी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक सोर्सेज है वो पूरी तरह से आइसोलेटेड होनी चाहिए। अब इस इसी में सेकंड एक्टिविटी ये आ रही है अपना गार्ड रिमूवल। जैसे मान लीजिए मान लीजिए जो भी बियरिंग रिप्लेसमेंट का काम है तो उसके लिए अपने को गार्ड पहले रिमूव करना होगा, तो इसमें inadequate and poor quality of PPEs, यानी कि जो पीपीज की क्वालिटी है वो बिल्कुल घटिया क्वालिटी है और वो अपर्याप्त है, यानी जो रिक्वायरमेंट, जो जितने पीपीज की रिक्वायरमेंट वो वहाँ पे नहीं है, तो इससे क्या हैजार्ड्स हो सकता है या कुछ कौन हार्म हो सकता है, इसमें वर्कर हार्म हो सकते हैं, उनको कट इंजरी हो सकती है। उसके लिए कंट्रोल मेजर्स अपन क्या अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए कंट्रोल मेजर्स अपन अप्लाई कर सकते हैं ensure good quality of PPEs, यानी कि जो पीपीज है वो अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए। और सेकंड है ensure correct PPEs for specific task, यानी कि जो टास्क अपन परफॉर्म कर रहे हैं उसके लिए करेक्ट पीपीज का यूज़ करना। जैसे मान लीजिए बेयरिंग रिप्लेसमेंट का है तो हैंड ग्लव्स प्रॉपर तरीके से पहना हुआ होना चाहिए या फिर प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, इस तरीके से।
Goggles.
थर्ड पॉइंट है ensure wearing PPEs all time during work, यानी काम के दौरान पूरे समय तक जो भी वर्कर है उस टास्क में वर्कर इन्वॉल्वमेंट रखता है वो पूरे समय के लिए जब तक वो टास्क चलेगा तब तक के लिए वो पीपीज पहने रहेगा।
Personal.
अब थर्ड एक्टिविटी क्या रहेगी, थर्ड एक्टिविटी रहेगी बीयरिंग रिप्लेसमेंट की। बीयरिंग रिप्लेसमेंट में क्या हैजार्ड्स अपन फाइंड आउट कर सकते हैं, जैसे anybody may start the web feeder, यानी कि कोई भी वेब फीडर को चालू कर सकता है वाइल वर्किंग, काम के दौरान। गार्ड में स्लिप एंड फॉल, यानी बियरिंग बियरिंग रिप्लेसमेंट के लिए जो गार्ड अपन ने उसको रिमूव किया है या वहाँ पे खाली टांग रखा है वो स्लिप और नीचे गिर भी सकता है, तो इससे क्या आ, क्या हार्म हो सकता है वर्कर के साथ, तो cut crush injury, internal body parts injury may occur, यानी कि कट क्रश इंजरी भी हो सकती है, इंटरनल जो भी वर्कर का इंटरनली बॉडी पार्ट्स है वो आ, वो हल्का फुल्का उसमें इंजरी हो सकती है। तो उसके लिए कंट्रोल मेजर्स अपन क्या लेंगे, इसके लिए कंट्रोल मेजर्स अपन लेंगे ensure the drive is electrical isolate emergency pressed and pull cord activity, यानी कि जो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक सोर्सेज हैं वो पॉजिटिव तौर से आइसोलेटेड होने चाहिए और energy emergency pressed and pull cord activate और इमरजेंसी प्रेस्ड और पुल कॉर्ड एक्टिवेटेड होना चाहिए। सेकंड आता है handle carefully while removing the guard, यानी कि गार्ड को रिमूव करते समय प्रॉपर तरीके से प्रॉपर तरीके से और केयरफुली सावधानी पूर्वक उसको रिमूव करना चाहिए, यानी प्रॉपर कम्युनिकेशन वर्कर के साथ होना चाहिए। सर्टिफाइड एंड टेस्टेड टूल्स, यानी कि जो टूल्स है वो सर्टिफाइड और टेस्टेड टूल्स का यूज़ करना, जैसे bearing puller, bearing heater to be issued, ठीक है। Only skill person to be done the job, यानी कि जो स्किल पर्सन है वही इस जॉब को करेगा। अब आते हैं फोर्थ पॉइंट में, गियर क्या एक्टिविटी रहेगी, गियर बॉक्स रिप्लेसमेंट की एक्टिविटी रहेगी। उसमें क्या हैजार्ड्स अपन ने फाइंड आउट किया, उसमें anybody may start the belt conveyor while working, यानी कि कोई भी वर्कर या कोई भी पर्सन उस कन्वेयर बेल्ट को स्टार्ट कर सकता है वर्किंग के दौरान। तो उसमें क्या क्या हार्म्स हो सकते हैं वर्कर के साथ, कट क्रश इंजरी हो सकती है। और इसके लिए अपन ने क्या कंट्रोल मेजर्स अप्लाई करेंगे, इसके लिए कंट्रोल मेजर्स अपन अप्लाई करेंगे इंश्योर द ड्राई इलेक्ट्रिक, वही आइसोलेटेड जो भी इलेक्ट्रिक सोर्सेज है उनको आइसोलेटेड करना है ताकि कोई भी आके अनऑथोराइज पर्सन उसको ऑपरेट नहीं कर सके। Emergency pressed and pull cord activated and cable to be removed, okay, यानी emergency pressed and pull cord activated होना चाहिए। अब आते हैं फिफ्थ पॉइंट में, oil replacement. Oil replacement activity में अपने को क्या हैजार्ड्स आइडेंटिफाई हुए हैं, पर्सन में फॉल, यानी जो आदमी है या वर्कर नियर बाय वर्किंग कर रहा है वो फिसल सकता है, स्लिप हो सकता है या गिर सकता है। उसमें क्या इंजरी हो सकती है, cut crush injury, body part में harm, internal body parts harm हो सकते हैं। इसमें लिए अपन ने कंट्रोल मेजर्स क्या अप्लाई कर रखे हैं, इसके लिए ensure the proper approach and check carefully, यानी कि जो प्रॉपर अप्रोच है वो इंश्योर करना, प्रॉपरली इंश्योर करना, use job specific PPEs while job, और जॉब स्पेसिफिक पीपीज है उसको उसको इंश्योर करना प्रॉपरली जॉब के दौरान। Ensure no oil spilled at floor during oil replacement, यानी ऑयल रिप्लेसमेंट के दौरान किसी भी तरह का ऑयल स्प्लेट ग्राउंड पर नहीं होना चाहिए जिससे वो चारों तरफ फैले। उसके लिए अपन सेकेंडरी कंटामिनेशन का यूज़ कर सकते हैं या कुछ भी ट्रे ट्रे का यूज़ कर सकते हैं ताकि ड्रेन ऑयल को अपन उस ट्रे में वो एकत्रित कर सकें। अब आते हैं सिक्स में, हाउस कीपिंग एक्टिविटी होने के दौरान क्या क्या हैजार्ड्स हो सकता है, जैसे inadequate and poor quality of, यानी जो भी पीपीज है वो पुअर क्वालिटी के हो या अपर्याप्त हो, ओके। इसमें क्या हो सकता है, physically injury to the work persons working near by, और जो भी फिजिकली इंजरी किसी वर्क पर्सन के साथ हो सकती है उसके नियर बाई एरिया में काम करते हैं। सेकंड होता है डस्ट पार्टिकल्स में फॉल इनटू आइज, यानी कि जो डस्ट पार्टिकल्स है, यानी हाउस कीपिंग द्वारा जो डस्ट पार्टिकल्स वो आंखों में गिर सकते हैं और इंजरी में और Injury may happens while removing metal objects और जो मेटल ऑब्जेक्ट्स हैं उनको हटाने से इंजरी भी हो, हो सकती है। उसके लिए अपन ने क्या कंट्रोल मेजर्स लिए हैं? All the unwanted material after completion of work यानी कि जो भी अनवांटेड मटेरियल है जॉब कंप्लीट होने के बाद उनको वर्क वर्क साइट से रिमूव कर देना चाहिए। एंड शिफ्टेड टू इट्स और इसको डेजिग्नेटेड जो भी एरिया है वहाँ पे इसको रख देना चाहिए। Two house keeping to be done during job house keeping house keeping भी जॉब के दौरान करनी चाहिए। टू अवॉइड ट्रिप हेजार्ड यानी कि जो ठोकर लगने का जो हेजार्ड है या गिरने का या या मान लीजिए स्लिप होने का जो भी हेजार्ड है उससे बचा जा सके। थर्ड है use strong quality of PPEs यानी कि जो थर्ड है वो है स्ट्रॉन्ग क्वालिटी पीपीज का यूज़ अपन कर सकते हैं। तो बता सकते हैं।
कमेंट्स में।
तब तक के लिए थैंक्स, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks, thank you for watching.